Welcome to Blade Learner K twelve. आज हम agriculture का पार्ट फोर पढ़ेंगे। इसमें हम मेजर क्रॉप्स में दो क्रॉप, एक rice दूसरा wheat के बारे में कॉम्प्रिहेंसिव पढ़ेंगे। It's me Amit Kumar. देखिए, अभी आपको चावल का खेत, हरे भरे खेत दिख रहे होंगे। अगर आप इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखे हैं, पहले उसे देखें, फिर इस वीडियो को देखें। हैंड रिटन notes प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram चैनल ज्वाइन करें। अगर आपके पास Telegram चैनल नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके हैंड रिटन notes प्राप्त कर सकते हैं। Rice हमारे देश का स्टेपल फूड है। Majority of people daily food में rice का यूज करते हैं। चाइना के बाद इंडिया दूसरा सबसे बड़ा चावल का प्रोड्यूसर है। चावल को का उत्पादन के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए? 25 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर चाहिए। बारिश की बूंदें ज्यादा होनी चाहिए। कितनी ज्यादा? 100 सेंटीमीटर से भी ज्यादा, means high humidity with annual rainfall greater than 100 centimetre. कोई ऐसा जगह है जहां पे पानी कम है, वहां पे भी चावल की खेती की जा सकती है, लेकिन वहां पे सिंचाई की उपलब्धता पे निर्भर करता है। स्कैंटी रेनफॉल एरिया में भी चावल ग्रो किया जा सकता है विथ इरिगेशन। देखिए, चावल ग्रो किया जाता है, कहां पे ग्रो किया जाता है? Grown the plains of north India, north eastern India, coastal area and deltaic region. किसके हेल्प से इरिगेशन करते हैं? कैनाल बना के। ये इमेज में आपको दिख रहा होगा, खेत है उसके बाजू में कैनाल है, ट्यूबवेल से, बोरिंग से अंडरग्राउंड वाटर निकाल के इरिगेशन करते हैं। पंजाब में, हरियाणा में, western UP and part of Rajasthan में। देखिए यहां पे क्या है, बारिश थोड़ी सी कम होती है लेकिन चावल की खेती बढ़िया से की जाती है। कैसे? कैनाल से एंड ट्यूबवेल से। देखिए पंजाब मैप में यहाँ पे पंजाब दिख रहा होगा आपको, Haryana, western UP and part of Rajasthan.
पूरे देश में जितने एरिया पे खेती की जाती है उसका 25% जगह पे, जमीन पे चावल की खेती की जाती है। रेनफॉल कितना होना चाहिए? 100 सेंटीमीटर से ज्यादा। मिट्टी कैसी होनी चाहिए? क्लेई लोम सॉइल। ये इमेज में आपको क्लेई लोम सॉइल दिख रहा होगा। एवरेज मंथली टेम्परेचर याद रहे 21 डिग्री सेल्सियस से कम नहीं होना चाहिए। कुछ जगह है, कुछ स्टेट्स हैं, कुछ राज्य हैं जहां पे चावल की खेती ज्यादा की जाती है। एक एक करके देखेंगे, पहले पढ़ लेते हैं कौन कौन सा है। वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आसाम, हरियाणा। एक एक करके मैप में उसको लोकेट करते हैं। ये है वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आसाम एंड हरियाणा। वेस्ट बंगाल में राइस ग्रो किया जाता है थ्री डिफरेंट सीजन्स में, एग्रोनॉमिक सीजन में। मींस फरवरी से मार्च में जो चावल बोया जाता है उसे हम औस बोलते हैं, ए यू एस, औस। मार्च अप्रैल में जो चावल बोया जाता है उसको हम अमन बोलते हैं। जून में जो चावल बोया जाता है उसको हम बोरो नाम से पुकारते हैं, बोरो राइस। देखिए अभी आपको गेहूं का हरा भरा खेत दिख रहा होगा। गेहूं second most important cereal crop में आता है। उत्तर भारत, उत्तर पश्चिम भारत का मेन फूड क्रॉप है। ये रबी क्रॉप के कैटेगरी में आता है। इसको कूल सीजन चाहिए ग्रो होने के लिए। जब गेहूं राइपन होता है तो उसको ब्राइट सनशाइन की जरूरत महसूस होती है। कितना बारिश की बूंदें चाहिए? 50 टू 75 सेंटीमीटर एनुअल रेनफॉल गेहूं को चाहिए। ये देखिए गेहूं का खेत।
कहां कहां ग्रो किया जाता है? वीट ग्रो किया जाता है गंगा सतलज के प्लेन में। कहां पे? North western part of India में। काली मिट्टी डेक्कन रीजन की, कोस्टल एरिया में एंड डेल्टाइक रीजन में। कुछ स्टेट्स जहां पे वीट ग्रो किया जाता है, Punjab, Haryana, UP, Bihar, Rajasthan, parts of MP. एक एक करके इसको मैप में लोकेट कीजिए। Punjab, Haryana, UP, Bihar, Rajasthan, parts of MP. पूरे देश में जहां जहां खेती होती है उसका चौदह प्रतिशत, fourteen percent of total crop area wheat cover करता है, गेहूं कवर करता है। हंड्रेड सेंटीमीटर से कम बारिश की बूंदे में इसका काम चल जाता है। ठीक है, कैसी मिट्टी चाहिए? क्लेई एल्यूवियल सॉइल। ये इमेज आपको दिख रहा होगा। कूल क्लाइमेट, जब ग्रो होता रहता है उस समय क्लाइमेट कैसा होना चाहिए? कूल होना चाहिए। रेनफॉल तीस सेंटीमीटर रेनफॉल में काम चल जाता है इसका ग्रो का। गेहूं वीट चार तरह का होता है। कॉमन ब्रेड वीट, ये वीट का कलर याद रखिएगा, देखिएगा कलर कैसे चेंज होता है। डोरम मार्कोनी वीट, थोड़ा सा कलर चेंज हुआ। एमर ट्राइटिकम वीट, ये वीट का कलर आपको दिख रहा होगा। Indian dwarf wheat. Thank you, all the best.